दोस्तों, ये जो हमारा छोटा सा गार्डन का कॉर्नर है, ये देख रहे हैं आप, ये मैंने ज़्यादा से ज़्यादा मैंने मिस चीज़ों से तैयार किया है जो अपना कूड़ा करकट में फेंक देते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने सोचा कि चलिए आज ये थोड़ा सा मैंने ये छोटी सी क्लिप मैंने नाइट व्यू लिया है, तो मैंने सोचा कि चलिए आप लोगों को दिखाती हूँ। और फ्रेंड्स, और अपने यूट्यूब परिवार का हिस्सा बनिए मेरी, और बनिए और फ्रेंड्स बनाइए भी अपने को, और नेचर से जुड़ करके रहिए। तो फ्रेंड्स आइए, maa creative kitchen garden में मेरे यूट्यूब परिवार का स्वागत है और कड़ी से कड़ी जोड़ते हुए चलिए फ्रेंड्स। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं फ्रेंड्स कि मेरा वीडियो कैसा लगा, किस तरह से रहा, तो आप ज़रूर एक बार बताइएगा। तो फ्रेंड्स मैंने सोचा कि चलिए अपने यूट्यूब परिवार के साथ में मैं छोटी सी चीज़ शेयर करती हूँ जो मैं ज़ीरो बजट से मैं लेकर के, ज़्यादातर आपने फ्रेंड्स देखा होगा कि मैं ऐसी क्रिएटिविटी करती रहती हूँ और आप लोगों के बीच में लाती रहती हूँ। तो आप लोग फ्रेंड्स क्या है कि बहुत अच्छे से उसको बताते भी हैं और कमेंट्स भी जब अच्छे अच्छे करते हैं तो फ्रेंड्स बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स मैंने सोचा कि जब आप लोग इतना अच्छा सा प्रोत्साहन करते हैं, इतने इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं, तो फ्रेंड्स मेरा भी कर्तव्य बनता है कि मैं क्यों ज़ीरो बजट से आप लोगों के साथ में ये नेचर से जुड़ी हुई चीज़ों को ना लेकर के आऊँ। तो ये फ्रेंड्स आप देख रहे हैं जो बॉटल मैंने देखा है आपने कि मैंने तरह तरह के DIY बनाए हैं। ये जो हमारे नारियल के पानी के मशरूम बने देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये तो आप देख ही रहे हैं। और भी मैंने तरह तरह की कटिंग किया। आज जो मैं लेकर के आई हूँ फ्रेंड्स, ये जो है हमारी ये जूट ये बोरियाँ नहीं आती फ्रेंड्स, जो प्याज है आलू है उसकी बोरियों से मैंने इसमें मॉस स्टिक बनाया है। तो मॉस स्टिक बनाने के बाद में तो फ्रेंड्स इसको मैंने बीच बीच में कीलें ठोकी और ये जो है क्यारी हमारी, इनको मैंने छेद से ऐसे होल कर लिया और नीचे भी फ्रेंड्स होल कर लिया। तो मैंने सोचा कि चलिए अपने यूट्यूब परिवार के साथ क्यों ना शेयर किया जाए। तो फ्रेंड्स ये जो है मैंने बहुत अच्छा एक समय इतना अच्छा आएगा फ्रेंड्स कि ये हमारा जो मैं DIY बना रही हूँ तो एक बार इतना सुंदर लगेगा देखने में, जिस समय घना और बूसी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैंने सोचा कि मनी प्लांट्स जो है एक तो अपने घर में रखना शुभ भी होता है और देखने में जब उसकी लीव्स देखते हैं तो फ्रेंड्स बहुत प्यारी प्यारी लीव्स लगती हैं। और फ्रेंड्स तो ये देखिए मैं इनको तार के थ्रू, तार को ऐसे फंसा दिया और फंसाने के बाद में मैं इनको देखिए कस करके ऐसे बांध ले रही हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स अगर इनको कस करके बांधेंगे तो ही ये सक्सेस रहेंगी, वरना अगर मैं मिट्टी में ऐसे भी लगा देती, अगर आप कहेंगे फ्रेंड्स कि आप मिट्टी में लगा दीजिए तब भी बना रहता, लेकिन नहीं फ्रेंड्स, वो इधर उधर हिलता जुलता रहता। तो मैंने सोचा कि थोड़ा थोड़ा इनको क्यों ना कसाव कर दिया जाए और कस दिया जाए। तो मैंने सोचा कि दो जगह से इनको इस तरह से कस दिया। अब ये फ्रेंड्स मैंने ऊपर से इसमें कील को गाड़ा था। कील को गाड़ने के बाद में फिर देखिए ये पीवीसी पाइप है, आप देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, जो इसमें लेफ्ट साइड में दिख रही है ना, मेरे लेफ्ट साइड में इसमें कील बिल्कुल दिख रही होगी, जिस तरह मैं बांध रही हूँ उसके अपोजिट साइड में। तो इसको मैंने पीवीसी पाइप में मैंने कील को गाड़ रखा। गाड़ने के बाद में इस तरह से मैं इसको बांध रही हूँ, है ना। तो फ्रेंड्स आप भी जीरो बजट से ऐसे बनाइए। और ये ऊपर से डंडी जो मैंने लगाई है, तो ये जो हम लोग नहाने वाला ये जो जटा नहीं होता है प्लास्टिक का, तो जो इसको जब बिल्कुल बेकार हो जाता है तो मैंने नीचे जूट की जो नारियल की रस्सियाँ होती हैं मैंने उनको लगाया। लगाने के बाद में फिर मैंने वो इसमें लगा दिया जो नहाते हैं जिससे, तो वो लगा दिया इसमें। फ्रेंड्स इस समय ध्यान नहीं आ रहा, क्या बताऊं मैं, आप लोग खुद समझ जाएंगे इतना। अभी देखिए नीचे से मैं इसको कपड़ा लगा दे रही हूँ। कपड़ा लगाने से क्या मिट्टी बहुत, मेरी मिट्टी बनी हुई है फ्रेंड्स, और अच्छी सी मिट्टी बनी है। तो मिट्टी की भी कई एक बार मैं वीडियो अच्छे अच्छे डाल चुकी हूँ, तो जाकर के आप उसमें देखिएगा। अब इसको टैप कर लीजिए। टैप करने के बाद में लास्ट में फ्रेंड्स देखिएगा, मैंने एक्चुअली में फिर से दिखा दिया था, आप लोगों को बताया था। अब ये मैंने पानी में डाल करके इनको मैंने कम से कम सात से आठ महीने इनको पानी में ऐसे ही पड़ा रहने दिया, या कम भी हो सकता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए खूब बढ़ते भी गए, इनमें रूट्स देख रहे हैं फ्रेंड्स कितने ज़्यादा आए हुए हैं। तो इनको अब इसमें क्या करना है, इनको रूट्स को ऐसे ही इस तरह से हटा देंगे, और क्योंकि फिर ये पौधा बिल्कुल मरेगा नहीं, कितनी भी गर्मी में आप लगा दीजिए, जब रूट्स अच्छे हैं। और money plant से खुद भी इतना अच्छा होता है, कोई जल्दी मरता नहीं, पानी में भी ग्रो करता रहता है। तो इस तरह से फ्रेंड्स देख रहे हैं कि कितने अच्छे से मैं इसको लपेटते हुए इसको ले आ रही हूँ, है ना। तो इस तरह से आप इस तरह से बना करके आप तैयार करेंगे तो फ्रेंड्स बहुत सुंदर से बन कर के तैयार हो जाएगा। एक्चुअली मैं पहले मैं पूरा इसको भर दूंगी, भरने के बाद में जब ये चारों तरफ से भर जाएगा ना फ्रेंड्स, तब मैं इसको इस लास्ट में मैं इसको प्रून करूंगी, तब ये बाद में बूसी होगा, घना होगा। जब तक मैं इसको बीच में प्रून नहीं करूंगी तब तक ये घना नहीं होगा, ऐसी लंबा होता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स एक्चुअली में मैंने बताऊंगी मैं उसके बारे में भी बाद में। तो ये जो है वीडियो आप लोगों को कैसा लगा फ्रेंड्स। अब ये देखिए फिर से मिट्टी मिट्टी भी मैंने बिल्डर मिट्टी बनाई थी इसमें, और सबसे चीज़ इसमें जो मनी प्लांट्स को पालती है, इसका जो भोजन अच्छा बनाती है वो चाय पत्ती है। तो चाय की पत्ती जो मिस यूज चाय जो यूज कर लेते हैं हम फ्रेंड्स चाय की पत्ती, और अच्छे पानी से उसको धुल करके तैयार करते हैं। तैयार करने के बाद में फिर उसको कई पानी जब धुल जाते हैं, चीनी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, तो अदरक अलग निकाल देते हैं और उसको सुखा लेते हैं। तो सुखा सुखा करके एक डिब्बे में भर भर करके रखते रहते हैं। तो फ्रेंड्स वो तैयार कर लेते हैं, तब उसकी मैं मिट्टी ऐसे इसमें मिट्टी में मिला देती हूँ। जैसे जेट प्लांट्स है, जेट प्लांट्स में भी फ्रेंड्स, तो जेट प्लांट्स की तो मैंने बिल्कुल प्लेलिस्ट में ही बना रखा है। तो ये फ्रेंड्स आप लोग बताइएगा कि मेरा वीडियो कैसा लगा। और ये जो डक है ना फ्रेंड्स, तो इनको अब हटा दे रही हूँ क्योंकि इसमें यहीं पर मुझे इसी जगह पर रखना है। तो ये फ्रेंड्स आप ज़रूर बताइएगा कि मेरा वीडियो कैसा लगा। अब इस समय फ्रेंड्स वो नाइट का जो स्टार्टिंग में मैंने व्यू दिखाया था वो नाइट का था, और ये एक्चुअली में दिन में इधर धूप बहुत आ जाती है, तो दिन का धूप का है ये, तो इसलिए इसमें थोड़ा सा ब्राइटनेस ज़्यादा आ रही है। और तो मैंने ये छोटा सा कॉर्नर को इस तरह से मैंने मतलब कुछ चीज़ें मिस यूज की हैं, कुछ चीज़ें मैंने ख़रीद करके लगाई हैं, जो कुछ चीज़ें कूड़े में फेंकने वाली हैं। तो वो फ्रेंड्स देखिए मैंने कितने अच्छे ढंग से रेडी किया है। तो आप लोग फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा कमेंट्स करके कि मेरा वीडियो कैसा लगा, किस तरह से रहा, और आप लोग कहाँ कहाँ से देख रहे हैं फ्रेंड्स, तो ज़रूर बताइएगा। और अभी मैं फिर लास्ट में दिखाती हूँ कि किस तरह से मेरा ये लगेगा, है ना फ्रेंड्स। तो ये फ्रेंड्स देखिएगा कि मैंने जो नाइट का व्यू दिखाया है, ये एक्चुअली में जो आप लाइटिंग को देख रहे होंगे सिस्टम का, तो ये लाइटिंग मैंने ऊपर लगा रखी है फ्रेंड्स, वो वीडियो लेना मैं भूल गई। वो भी मैंने बहुत अच्छे से मैंने खुद ही अपने आप से DIY बना करके तैयार किया था, जो सकोरे से बनती है और ये जो छठ में पूजा के लिए होती, उससे मैंने DIY बनाया था। तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो कैसा लगा, और प्लीज़ प्लीज़ अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना तो फ्रेंड्स बिल्कुल ही ना भूलें। और आप लोग अच्छे अच्छे से कमेंट्स बताइएगा, करिएगा फ्रेंड्स, तो मैं पढ़ती हूँ तो मैं ज़रूर रिप्लाई करती हूँ। और फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए अगर वीडियो अच्छा लगे। और फ्रेंड्स गर्मी बहुत है, आप सभी लोग अपना अपना ख्याल रखें और ऐसे gardening करते रहें। Thank you friends, bye bye, take care, happy gardening.